Aam Aadmi Party के नेताओं की आदत है कि वो झूठ के दम पर अपनी राजनीति चमकाना चाहते हैं। आपके नेता आज तक दिल्ली के लिए कुछ नहीं किया है। पार्टी सिर्फ झूठ के सहारे राजनीति करती है। अभी हाल ही में हम सबने देखा था कि कैसे दिल्ली के एलजी द्वारा कराए गए काम का क्रेडिट आप सोशल मीडिया पर ले रही थी, लेकिन जब खुलासा हुआ तो आपने अपने पोस्ट को डिलीट कर दिया। दर्शकों, समझने की जरूरत है कि Arvind Kejriwal के तर्ज पर आपके नेता भी झूठ फैलाने में माहिर हो गए हैं। झूठे आरोप लगाने की वजह से Arvind Kejriwal BJP के नेताओं से माफी भी मांग चुके हैं, लेकिन वही काम अब आपके दूसरे नेता भी करते हैं। लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि ये जमाना सोशल मीडिया का है, यहाँ एक भी गलती छिपती नहीं है, तुरंत कार्रवाई होती है। उसी जनता की अदालत में जिसमें Arvind Kejriwal पहुंचने की बात करते हैं। जनता जानती है कि कैसे जवाब देना है। जनता को गुमराह करना आसान नहीं है, लेकिन लगता है कि Arvind Kejriwal से आप विधायक इतने अधिक प्रभावित हैं कि वो लगातार आपके नेता Arvind Kejriwal की तरह देश को गुमराह कर रहे हैं। ऐसे ही एक आपके विधायक हैं Naresh Balyan. दिल्ली के उत्तम नगर से वो आपके विधायक हैं, लेकिन इस बार उन्होंने जो किया है उससे वो मुश्किल में पड़ सकते हैं। एक पोस्ट शेयर कर वो BJP नेता के खिलाफ फेक नैरेटिव फैलाने की कोशिश करते हैं और तभी रगड़ दिए जाते हैं जनता के द्वारा सोशल मीडिया पर। कैसे बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। दरअसल महाराष्ट्र के पूर्व मंत्री बाबा सिद्दीकी की हत्या को लेकर घमासान मचा हुआ है। महाराष्ट्र सरकार खासकर गृह मंत्रालय संभालने वाले डिप्टी सीएम Devendra Fadnavis विपक्ष के निशाने पर हैं। इस बीच Aam Aadmi Party के एक नेता ने Devendra Fadnavis को लेकर कुछ ऐसा लिखा है जिससे वो सोशल मीडिया पर ट्रोल हो गए हैं। आप विधायक ने एक पुराने पोस्ट को ताजा घटना से जोड़कर पेश कर दिया, लेकिन सोशल मीडिया यूजर्स ने उन्हें उनकी गलती का एहसास करा दिया। दर्शकों, आप नेता और दिल्ली के उत्तम नगर से विधायक Naresh Balyan ने बाबा सिद्दीकी की हत्या को लेकर दावा किया है कि घटना के बाद मुंबई में Fadnavis के बदलापुरा वाले पोस्टर लगाए गए हैं। उन्होंने ये भी सवाल किया है कि क्या उनकी मर्जी के बिना ऐसा हो सकता है। बालियान ने दो तस्वीरों के साथ लिखा है कि महाराष्ट्र सरकार के एक पूर्व मंत्री, राजनेता और एक उद्योगपति की हत्या हो गई। उसके बाद पूरे मुंबई में महाराष्ट्र के गृह मंत्री और उप मुख्यमंत्री Devendra Fadnavis की फोटो लगाकर पोस्टर लगा दिया गया, बदला पूरा। इसका क्या मतलब हुआ कि क्या ये हत्या Fadnavis ने करवाई है? एक गृह मंत्री और उप मुख्यमंत्री का ऐसा पोस्टर पूरे शहर में बिना उनकी मर्जी के लग सकता है। किस दिशा में जा रहा है देश? ईश्वर रक्षा करे अब इस देश का। वहीं आप नेता के इस पोस्ट के बाद सोशल मीडिया यूजर्स ने उन्हें ट्रोल करना शुरू कर दिया। कई यूजर्स ने उन्हें जवाब देते हुए बताया कि उन्होंने एक पुरानी घटना को बाबा सिद्दीकी की हत्या से जोड़कर गलत तरीके से पेश किया है। कुछ लोगों ने तो मुंबई पुलिस को टैग करते हुए कार्रवाई की मांग की है।
वरुण गुलाटी नाम के एक यूजर ने गृह मंत्रालय और मुंबई पुलिस को टैग करते हुए लिखा है कि कृपया संज्ञान लीजिए, सम्मानित नेताओं के लिए गलत जानकारी फैलाकर माहौल खराब करने की कोशिश की जा रही है, कृपया दंडात्मक कार्रवाई कीजिए। वहीं एक दूसरे यूजर ने मुंबई पुलिस को टैग करते हुए लिखा, फेक न्यूज फैलाने के लिए कृपया सख्त कार्रवाई कीजिए। वहीं संजीव नाम के एक यूजर ने लिखा है कि सारी पार्टी ऐसे ही फेक एजेंडे पर पनपती है, फिर सारे किरदार ऐसे ही तो होंगे। इसके अलावा भी कई और यूजर्स ने पुरानी खबर का लिंक और स्क्रीनशॉट शेयर करते हुए आप नेता को बताया है कि उन्होंने गलती की है। दोस्तों, जिन लोगों से दिल्ली नहीं संभल रही है वो लोग टीका टिप्पणी कर रहे हैं दूसरे राज्यों के विषय पर। आपके नेता फर्जी खबर फैलाकर BJP को घेरना चाह रहे हैं, लेकिन इस बार वो खुद ही घिर गए हैं। Bureau report, OMH news.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएँ।